नमस्कार जैजी देंडर प्रणाम मैं सतीज जैन फ्रोम रोईनी आश्टर वास्तु मैं आपका हार्दी स्वाकर करताओ सबसे पहले मैं समा चाता हूँ कि मेरे साधना के कारण मैं पिछले मैंने वीडियो नहीं दे पाया आगे से वीडियो हम लोग कंटिनुटी में आएंगे और अलग-अलग विश्यो उपर आपके प्रश्णों पर सारे वीडियो बनने जा रहे हैं अगर आपके माई में कोई भी सवाल हो तो जरूर मुझे भेज देना है हम उस पर वीडियो जरूर बनाएंगे तो आज हम लोग बात कर रहे हैं social media social media means laptop mobile इसके फाइदे क्या है और नुश्कान क्या है और जोतिश की दुशटी में भी इसका क्या आथर गoryटा है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले हम लोग बात करते कि media आजकल मीडिया की बिना कुछ नहीं होता है क्योंकि मोबाइल एक ऐसी चीज है जो बोलते हैं कि पूरी दुनिया मुठी में आप आपके हाथ में पूरी दुनिया का इंफर्मेशन समाचार ले सकते हो तो इसके पहले हम लोग फायरे देखेंगे उसके बाद हम लोग उसका ज होता है तो उसके फायदे तो होते ही है पर फायदे के साथ साथ वह बूरी चीजे भी लाता है उसमें से क्या लेना क्या नहीं वह हर एक के अपने अपनी चॉइस के उपर डिपेंड रहता है तो सबसे पहले हम लोग बात करें कि जब से मीडिया सक्रिय हुआ है मीडिया तो प्रगदिपत पर आ गया है बहुत सारे ईसे बिजनेस हैं जो ओनलाइन होने लगे हैं लोगों को काम मिल रहे हैं, थूरू मीडिया लोगों को बहुत ही अच्छी अच्छी इंफर्मेशन्स, ग्यानवर्तर बाते भी मिल रही हैं, दुनिया में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, वो भी समझ में आ रहा है, यह फाइदे तो बहुत कुछ है, तो ए फाइदे कौन सा ग्रह इसको रिलीट करता है कि इस जो फाइड़े हो रहे हैं सोशल मीडिया के उसमें जो हैं बुद्ध ग्रह बहुत ही पावर्फुल रहता है और गुरु क्योंकि बुद्ध और गुरु बुद्ध याने आपकी वाचा शक्ति गुरु याने ग्यान याने लोगों को अच्छा सा तो क्याद metiisin जो मिल रहा है तो वी होगही सोशल मीडिया की इसके क्या-क्या फायदे है पाह सारे फायदे हैं अब यह ओपएर करेंगे फायदा और लुष्कान तो उसमें आज की यूबमें इसके बहुत कहां ज्यादा हो रहे हैं मीडिया की बात आती है । मोबाइल की क्योंकि आधकल लोगों को मा भाप भाई बेन नहीं रहा तो चलेंगा पर मोबाइल चाहिए सुबह जब नीन से यंग्ष्टर या जो भी उठते हैं तो भगवान का मुझ देखने से पहले मोबाइल चेक करते कि मोबाइल मेरे बाजू में है क्या नहीं किसका मैस उनके पास बड़ाई फैमिली के लिए टाइनी एक सबसे बड़ा बैकलॉग है इस मीडिया का इस मीडिया के कारण लोग उसका जो फाइदा उठाना चाहते थे वो नहीं उठा रहे गैर फाइदा ज्यादा उठा रहे है आज कल छोटे बच्छे भी जब खाना खाते हैं त तो भी खाना खाते हैं यह सबसे बड़ा बैकलॉग है अपने मोबाईल का मोबाईल अच्छी चीज भी है बूरी भी है अच्छी चीज तो ऐसे मानते हैं कि हम लोग हरेक से कम्यूनुकेट कर सकते हैं वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं बात कर सकते हैं अभी एक कौन सा घर इस इसमें शुक्र, तो पहले हम लोग शुक्र की बात करेंगे, क्योंकि पहले मूबाईल साध्य आते थे यह आते थे, पर आजकल शुक्र अने वीनस, वीनस अने संपनन अता, आजकल अक्सेसरीज बोलो, models बोलो जो mobile के नएने versions आ रहे हैं तो उसमें सुन्दरता निखरके आ रही है model की वो mobile की उसके accessories की यहने शुक्र भी role कर रहा है इसमें अभी बात आती है बुद्ध और गुरु जो मैंने पहले भी बता है कि इसके कारण लोगों को अच्छा सा knowledge मिल रहा है दुनिया में क्या हो रहा है क्या ने उसके बारे में भी बाते चल रही है अभी minus point पे आते हैं कि जब राहू और शनी सक्रिय होते है through the mobile तो राहू के कारण लोग माया जाल में फसते हैं आपने देखा भी रहेंगा कि बहुत सारे fraud Facebook बोलो Instagram बोलो इसके उपर हो रहे है लोगों अन्जाने लोगों से पैचान होके लोग उनके उपर blindly faith करके specially लड़किया जो है प्यार में फस जाती है और भाग के भी जाती है बच्छे लोग जो राहुस जब सक्रियों होता है तो उनके आपको पर पट्टी आ जाती है जो चीद नहीं देखनी चाहिए वो इस मीडिया के थूद देख रहे हैं मोबाईल की थूद देख रहे हैं तो इसका तो solution एक ये कि हमें मोबाईल कितना यूज करना है ये हमारे उपर है वेग्यानिकों ने इन्वेंटरी तो कर दिया अच्छी पर उसका कितना फाइदा उटाना ये हमारे उपर है कि हम इसका सद उपयोग करे या दूर उपयोग करे तो आजकल मोबाईल का जो फैड बना हुआ है तो इसमें सद बुद्धी ये सद वीवेक बुद्धी का वापर करके उसका यूज किया तो निच्छित रूप से ये जो सोशल मीडिया है ये जो मोबाईल है आपके लिए लाबदाए करेंगा पर जब आप ब्लाइनली ये अंधर विश्वास ये पूरे आगमून के मोबाईल के सहारे रहोंगे तो निच्छित थी लॉस होना है वैसे तो बहुत सारा टॉपिक लंबा हो सकता है पर हमारा प्रिंस्टिपल है कि हमारे वीडियो चार और पाच मिन के बनते हैं ताकि लोगों को अच्छी सी इंपर्मेशन मिले आशा करता हूँ ये जो सोशल मीडिया का वीडियो है आपको पसंद आएगा जै जिनेंडर प्रडाम नमस्कार